देखिए दोस्तों, जिन्होंने भी REET EXAM 2023 को दिया है उन सभी के मन में बस एक ही सवाल रहता है कि Cut off क्या रहेगी। लेकिन मैं आपको बता दूं, Cut off का कोई भी फिक्स अनुमान नहीं लगा सकता है और वह अपने आसपास और जानकारी में एग्जाम देने वाले कैंडिडेट से उनके नंबर पूछकर अंदाज लगाता है और अपने अनुसार expected cut off बताता है। अब की बार पेपर का लेवल और नेगेटिव मार्किंग को देखते हुए लगता है कि Cut off अप्रत्याशित रहेगी और ये सब फाइनल रिजल्ट बताएगा। फिर भी मैं अपने अनुसार आपको एसएसटी की Cut off बताता हूँ। लगभग जो फाइनल Cut off होगी वो इसी के आसपास होगी। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि अगर फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड का रिजल्ट REET के रिजल्ट से पहले जारी होता है तो मेरिट में काफ़ी गिरावट होगी, लेकिन वह सेकंड लिस्ट में आपको देखने को मिलेगी, क्योंकि फर्स्ट लिस्ट में सभी कैंडिडेट को शामिल किया जाएगा, भले ही उसका फर्स्ट ग्रेड या सेकंड ग्रेड में सिलेक्शन हो गया हो। उसके बाद अगर ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन या ज्वाइनिंग थर्ड ग्रेड की पोस्ट पर नहीं करवाते हैं तो इनके रिक्त पदों पर फिर से लिस्ट जारी कर नए अभ्यर्थियों को मेरिट में शामिल किया जाएगा। चलिए देखते हैं फर्स्ट लिस्ट और सेकंड लिस्ट की मेरिट में लगभग कितना डिफरेंस रह सकता है। अगर हम बात करें जनरल कैटेगरी की फर्स्ट लिस्ट में कि जिनके 95, 96, यहाँ पे 96 है, आप याद रखना, 96 से लेकर 98 क्वेश्चन सही हो रहे हैं कट पिट कर, यानी हम कह सकते हैं उनका स्कोर 192 से लेकर 196 तक बन रहा है, तो वो अच्छे स्कोर में है, सेफ जोन में है, उनका नंबर आने की फुल संभावना है। ठीक है, अगर हम बात करें जनरल कैटेगरी की कि फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड का रिजल्ट आ जाता है और उसके बाद में जो सेकंड लिस्ट जारी होगी तो उसमें Cut off लगभग 90 से लेकर, जिनके 90 क्वेश्चन और 95 क्वेश्चन सही हैं, यानी हम कह सकते हैं कि 180 से लेकर 190 नंबर के बीच में Cut off रहने की संभावना बनती है। ठीक है, अगर हम बात करें ओबीसी कैटेगरी की तो ओबीसी कैटेगरी में अगर हम देखते हैं कि जो फर्स्ट लिस्ट है, अपनी फर्स्ट लिस्ट होगी, जो अपनी फाइनल Cut off होगी, तो उसमें जिन अभ्यर्थियों के 95 से लेकर 96 क्वेश्चंस बिल्कुल कट पिट कर सही हैं, यानी हम कह सकते हैं 190 से लेकर एक सौ बानवे नंबर के बीच में उनके नंबर बन रहे हैं, तो वो काफ़ी अच्छे स्कोर में हैं। ठीक है, उसके बाद में अगर हम देखते हैं कि फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड का अगर रिजल्ट आ जाता है, उसके बाद में उनका जो स्कोर होता है तो वो लगभग जो Cut off होगी, जो मेरिट होगी, वो 88 नंबर से लेके, यानी 88 क्वेश्चन से लेकर और 90 क्वेश्चन तक जिनके सही हैं उनके सेकंड लिस्ट में नंबर आने की संभावना बनती है। हम कह सकते हैं कि 176 से लेकर 180 नंबर के बीच में जिनके नंबर हैं वो सेकंड लिस्ट में भी उन शामिल हो सकते हैं। ठीक है, हम बात करते हैं नेक्स्ट अगले पॉइंट की। तो अगले पॉइंट में हम देखते हैं ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के बारे में। तो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की जो फर्स्ट लिस्ट है में है, जिन अभ्यर्थियों के 93 से लेकर 95 क्वेश्चंस कटपिट कर सही हैं तो वो लगभग काफ़ी सेफ जोन में हैं और उनके अच्छे नंबर बन रहे हैं और उनके नंबर आने की संभावना पूरी बनती है। ठीक है, इसके अलावा अगर हम देखें कि फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड का अगर रिजल्ट आ जाता है और रिजल्ट आने के बाद में फिर सेकंड लिस्ट जारी होती है, तो उस सेकंड लिस्ट में जिनके 86 से लेकर 88 नंबर स्कोर बन रहे हैं वो सेकंड लिस्ट में आने की फुल संभावना रखते हैं, यानी उनका सिलेक्शन सेकंड लिस्ट में अवश्य हो जाएगा मेरे अनुसार। ठीक है, बात यहाँ तक क्लियर हो गई। अगर हम बात करें एमबीसी कैटेगरी की, यानी जिन अभ्यर्थियों के 90 से लेकर तिरानवे क्वेश्चंस कट पिट कर सही हो रहे हैं एमबीसी कैटेगरी में, तो वो काफ़ी अच्छे स्कोर में है, काफ़ी सेफ जोन में माने जाएंगे। और यही अगर हम Cut off देखते हैं फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड के रिजल्ट के बाद सेकंड लिस्ट में, तो उसमें ये जो स्कोर हो जाएगा ये चौरासी क्वेश्चन से लेकर छियासी क्वेश्चन के बीच में हो जाएगा, जाकर लगभग इतने क्वेश्चन तक सेकंड लिस्ट जा सकती है, ठीक है। क्योंकि नेगेटिव मार्किंग वाला पेपर था और टफ पेपर का लेवल भी अच्छा था, तो इसमें डिफरेंस काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा बच्चों के बीच में, ठीक है। और जो इंटेलिजेंट काफ़ी अच्छे बच्चे होंगे वो सेकंड ग्रेड और फर्स्ट ग्रेड में निकल जाएंगे, और जो मीडियम वर्ग के बच्चे हैं जिन्होंने अच्छी मेहनत तो की है लेकिन उनके नंबर काफ़ी रह गए हैं, थोड़े एक दो नंबर ऊपर नीचे हो गए, तो वो सब इसमें शामिल हो जाएंगे। अब बात करते हैं नेक्स्ट अगली कैटेगरी की। अगर हम बात करें एससी कैटेगरी में, तो एससी कैटेगरी में जिन बच्चों के सत्तासी से लेकर नवासी क्वेश्चन लगभग कट पिट कर सही बन रहे हैं तो वो काफ़ी सेफ जोन में है, अच्छे स्कोर में है, ठीक है। अगर हम बात करें नंबरों की तो 174 से 178 नंबर के मध्य, यानी इनसे ज़्यादा बन रहे हैं तो अच्छे ही स्कोर में है, और लगभग इतने तक बन रहे हैं तो भी वो सेफ जोन में है, यानी रेस में है। और फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड रिजल्ट आने के बाद में अगर हम क्वेश्चंस देखते हैं तो बयासी से लेकर चौरासी क्वेश्चन जिनके बन रहे हैं तो वो सेकंड लिस्ट में आने की फुल संभावना रखते हैं। हम बात करते हैं सेकंड यानी अगली कैटेगरी में एसटी कैटेगरी की। अगर एसटी कैटेगरी के कोई अभ्यर्थी है और जिसके चौरासी से लेकर छियासी क्वेश्चन कट पिट कर एसएसटी में अच्छे बन रहे हैं तो वो सेफ जोन में है। इससे ज़्यादा अच्छे नंबर, इससे ज़्यादा नंबर हैं तो काफ़ी सेफ जोन में है ये, लेकिन इतने तक नंबर बन रहे हैं तो भी वो सेफ जोन में माना जाएगा मेरे अनुसार, ठीक है। अगर फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड का रिजल्ट आ जाता है उसके बाद में फिर सेकंड लिस्ट जारी होती है तो आपको बता दूं ये Cut off लगभग 79 से लेकर 80 क्वेश्चन तक रह जाएगी। तो ये थी मेरे अनुसार Cut off, और इससे एक दो नंबर ऊपर रह सकते हैं। अगर हम बात करें महिला वर्ग की, तो महिला वर्ग की Cut off में और पुरुष मेल यानी मेल और फीमेल की जो Cut off है उसमें लगभग एक नंबर कुछ पॉइंटों का ही फ़र्क आएगा, ज़्यादा फ़र्क आपको देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। अगर महिला मेल और फीमेल में कुछ ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिलेगा तो वो एससी और एसटी कैटेगरी में मिलेगा, लेकिन हम बात करें E W S, O B C, M B C या जनरल में तो उनमें कुछ पॉइंटों का ही फ़र्क आपको देखने को मिल सकता है या बराबर भी रह सकती है, ठीक है। ये थी हमारी एसएसटी से संबंधित Cut off. फिर मिलते हैं नेक्स्ट अगली वीडियो में।